मैगी से भी कम टाइम में बनने वाली ये मिर्च पिकल, जिसे मैंने विदाउट विनेगर कोई प्रिजर्वेटिव का यूज नहीं किया, फिर भी आप इसे स्टोर कर सकते हैं। रियली फ्रेंड्स, आप इसे बना लेंगे तो जिसको भूख नहीं होगी वो भी चार चार रोटियां खा लेंगे इसके साथ।
Hello everyone, welcome back to our channel. Hello friends, Poonam स्वागत करती हूँ आपको cooking passion by Poonam Sahu में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ एक न्यू रेसिपी लेकर आ गई हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। अगर मेरे चैनल को फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे मेरे आने वाले न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर किए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
और ये मैंने हरी मिर्च ली है फ्रेंड्स, मेरे फ्रिज में तो ये दो दिन पुराना हो गया है। आप बिल्कुल ताज़ी हरी मिर्च से बनाएंगे तब भी वैसा ही बनेगा। अगर रखी हुई हो भी हो तो कोई बात नहीं है। और मिर्च आप मोटी वाली लें या मेरी तरह पतली हो, थोड़ा तीखी वाली लें या कम तीखी वाली लें, ये आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। इन्हें मैंने दो बार धो लिया है और कॉटन कपड़े से पोंछ कर फ़ैन के नीचे रख दिया है। आप इन्हें अच्छे से सुखा ज़रूर लें। और मैंने ये धनिया ली है साबुत और ये जीरा लिया है साबुत। मैंने ये मसाले लिए हैं कुछ, तो रेगुलर सॉल्ट लिया है और मैंने थोड़े से मेथी दाने, थोड़ी सी सौंफ, थोड़े से मैंने राई ली है। आप काली सरसों हो तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने हल्दी पाउडर लिया है और कश्मीरी लाल मिर्च ली है वन टीस्पून भर के, और हींग ली है वन टीस्पून से थोड़ा सा कम है। और मैंने ये आमचूर पाउडर लिया है। आपको आमचूर पाउडर का यूज़ ज़रूर करना है, थोड़ा चटपटा फ्लेवर आ जाता है। बट फ्रेंड्स, मेरे पास मसाला पहले से बना हुआ है तो मैंने इंग्रेडिएंट्स आपको दिखाने के लिए ले लिए हैं, लेकिन बट मेरे पास तैयार है क्योंकि मैं ये मिर्च बनाती रहती हूँ। जब भी मेरे पास बच जाती है, फ्रिज में ज़्यादा मिर्च हो जाता है तो मैं बनाकर रखती रहती हूँ इसको, क्योंकि मेरे घर में बहुत पसंद करते हैं सभी। तो चलिए अब आपको समझा देते हैं। कश्मीरी लाल मिर्च आपको ज़रूर डालना है, हल्दी को भी ज़रूर डालना है और हींग को भी। और आपको आमचूर पाउडर, ये सब सारी चीज़ें आपको रोस्ट नहीं करनी है, इसलिए मैंने इनको अलग हटा दिया है। आपको सौंफ, जीरा और धनिया को रोस्ट कर लेना है, बट बहुत ज़्यादा इन्हें जलाना नहीं है। बिल्कुल लो फ्लेम पे आप इन्हें रोस्ट कर लें। और क्वांटिटी आप ऐसे ही रखें, वन टीस्पून सौंफ, वन टीस्पून जीरा। अगर थ्री टीस्पून जितना धनिया लें तो आप वन वन टीस्पून सौंफ और जीरा को लें, और राई ना हो तो काली सरसों ले लें। इसे आप बहुत ही लो फ्लेम पे हल्का ही रोस्ट करें मेथी को, नहीं तो जल जाती तो इसमें कड़वापन आ जाता है। और इसकी क्वांटिटी कम रखें। देखिए मैंने वन फोर्थ जितना लिया है, इसको इतना ही डालना है। अगर आपकी ढाई सौ ग्राम क्वांटिटी में मिर्च हो, मेरी ढाई सौ ग्राम क्वांटिटी में है। और इन्हें ऐसे कट लगा लें, कैंची से लगाएं या नाइफ से। ऐसी और मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। और देखिए मैंने सारी कट लगा कर रख ली हैं, बट इनमें पानी नहीं होना चाहिए, मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। और नमक आपको थोड़ा ज़्यादा ही डालना होता है, क्योंकि नमक जो है कोई भी पिकल हम तैयार करते हैं तो उसकी सेल्फ लाइफ को बढ़ाता है, तो आप नमक थोड़ा ज़्यादा ही डालें और टेस्ट भी अच्छा आता है, तो कम ना रखें। और मैंने हल्दी पाउडर भी डाल दिया है। और हींग हींग ज़रूर डालें, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी अच्छी होती है और फ्लेवर भी अच्छा आता है किसी भी पिकल में।
और कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ मैं इसलिए कर रही हूँ, इससे थोड़ा अच्छा सा कलर आ जाएगा। और मेरे पास मसाले पहले से ही तैयार थे तो मैंने वही डाल दिए हैं। और आमचूर पाउडर डाल दिया। आप जितना चटपटा लाइक करें उसी अकॉर्डिंग डालना है आपको, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है कि खट्टापन ही ओवर लगे आपको। अगर आपको मिर्च बिल्कुल कम तीखी वाला पिकल पसंद तो आप क्या करें, मिर्च पतली लें या आप मोटी वाली लें तो आप उसका बीज हटा दें तो उसका तीखापन काफ़ी हद तक कम हो जाता। ये देखिए अच्छे से कोटिंग करने के लिए पहले ही आप इसे ड्राई पहले कोटिंग कर लें, फिर हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। ये मस्टर्ड ऑयल है, बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज नहीं कर रही हूँ मैंने, मिक्स करने भर का ही इसे अच्छे से इसका धुआँ निकलने तक गर्म कर लिया और उसके बाद ठंडा कर लिया। फिर मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। इससे क्या होता है ना, इसमें जो झार होता है वो निकल जाता है, इसलिए आप कच्चा ना डालें और बहुत ज़्यादा नहीं डालना है आपको। आप इसे जितना मिलाने भर का मैंने इसमें ऑयल डाला ना, आप इसे ऐसे भी रख लेंगे तो कोई बात नहीं, ख़राब नहीं होगा। बस आपको क्या करना है, आप कोई प्रिजर्वेटिव भी ना डालें, वाइट विनेगर डालना नहीं चाहते, जैसे मैंने कुछ भी नहीं डाला है, तो आप इसे बस बीच बीच में धूप दिखाते रहें। पहले आप अभी एक दो दिन इसे दिखा लें, फिर उसके बाद आप इसको कवर करके रख लें बर्नी में या किसी भी एयरटाइट डिब्बे में। आप फ्रिज से बाहर ही रखें, बट आप बीच बीच में से महीने दो महीने पे धूप दिखा लें। मैं इसमें किसी भी प्रिजर्वेटिव का यूज नहीं कर रही हूँ क्योंकि वाइट विनेगर वगैरह मेरे यहाँ सभी थोड़ा कम लाइक करते हैं, तो मैंने इसलिए आमचूर पाउडर डाला है। अगर आप वाइट विनेगर डालें तो आमचूर पाउडर आप स्किप भी कर सकते हैं। और देखिए मैंने पहले ही कोटिंग की थी ना, तो इसलिए बहुत अच्छे से इसमें प्रॉपरली कोटिंग हो जाती है। और अब मैंने मिक्स कर लिया, ये मैंने बर्नी को गर्म पानी से धोकर धूप में सुखा लिया है। आप जिस भी किसी टिफ़िन या बर्नी या एयर टाइट डिब्बे का जिसका भी आप यूज़ करें, आप उसे धूप दिखा लें अच्छे से क्लीन करने के बाद, फिर उसमें आप भरें। और मैं नीचे तेल वगैरह कुछ भी नहीं डाल रही हूँ, बट आप थोड़ा सा तेल डालना चाहें तो गरम करके जो आप रखें ना उसी को डाल दें। बट मैं थोड़ा सा ऊपर से डालूंगी, तो मैंने एक्स्ट्रा गरम किया था उसी को मैंने बचा लिया था, थोड़ा सा ऊपर से डाल दूंगी। इससे इसकी क्या होगा ना, सेल्फ लाइफ अच्छी हो जाएगी। अगर हम धूप नहीं दिखाएंगे ना तो थोड़ा सा ऑयल रहेगा इनमें ना, तो ये जल्दी से ख़राब नहीं होती। और देखिए बनकर तैयार है हमारा ये इंस्टेंट मिर्च पिकल। और आप इसे पूड़ी, पराठे, रोटी किसी के साथ, राइस के साथ रेगुलर खाने में आप खाएंगे तो सच में ये चार गुना टेस्ट को बढ़ा देता है। और तीखापन कम करना चाहे तो इसके आप बीज हटा दें। और इसे मैं अभी एक दो दिन धूप दिखाकर बस ऐसे ही रख लूँगी। जब भी इसे खाएं आप इसे सूखे हाथ से निकालें, बहुत ही टेस्टी लगता है। रियली आप ट्राई करके देखिएगा। और बनाना तो आपने देखा कितना आसान है और बेसिक से मसाले, मैंने किसी भी प्रिजर्वेटिव का भी यूज नहीं किया। आई होप आपको पसंद आई हो रेसिपी, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक बटन को प्रेस करके एक प्यारा सा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कैसी लगी मेरी रेसिपी आपको। चैनल पर फर्स्ट बार विजिट करें तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे मेरी आने वाली न्यू वीडियो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और आप सभी बनाए, खाएँ और इन्जॉय करें। Thanks for watching my video. Love you too family. अगर आपने मेरी ये वाली रेसिपी नहीं देखी तो जाइए मेरे चैनल पर देखिए, और मैं फिर मिलूंगी आपसे एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।